दोस्तों, Aaosikhe AJ के चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम कनक है और आज की जो वीडियो है उसमें हम सीखेंगे बुक की रीडिंग करना। जब हम बुक की रीडिंग करेंगे तो साथ में हम आपको कुछ रूल्स भी सिखाएंगे जिससे आपको रीडिंग करने में मदद होगी और आपको आसानी से हर चीज़ समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप चाहते हैं इंग्लिश बुक की रीडिंग करना सीखना तो आपको SUBSCRIBE करना पड़ेगा, क्योंकि SUBSCRIBE करने के बाद ही आप सारी वीडियो देख पाएंगे और सभी रूल्स सीख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपको कोई भी ऐसा क्वेश्चन हो जो आपको समझ में ना आया हो, जब आप वीडियो देखते हैं कोई चीज़ ऐसी है जो समझ में नहीं आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं।
शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले कल की वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो ज़रूर देखिए, क्योंकि इसके जो आगे के थे वो हमने कल सीखा था और उसके कल के बाद वाली वीडियो है ये, यानी कि कल जो सीखा था उसके बाद क्या सीखना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एच आई को भी हाई पढ़ते हैं, एच आई जी एच को भी हाई पढ़ा जाता है। अब मैं आपको समझा देती हूँ कि दोनों को हाई क्यों पढ़ा जा रहा है। देखिए एच आई को तो एच को हा पढ़े हैं और आई को आई पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? आई पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दूसरा वाला जो देख रहे हैं एच आई जी एच, इसको हाई क्यों पढ़ रहे हैं ये मैं आपको पहले समझा देती हूँ। यहाँ पर देखिए जो जी एच है ना वो साइलेंट है। कहीं भी अगर आई के बाद जी एच आता है तो हमारा क्या होता है, आई को तो पढ़ा जाता है पर जी एच को नहीं पढ़ा जाता। तो याद रखिएगा अगर आई जी एच साथ में आता है तो आपको जी एच को नहीं पढ़ना है, तो इसीलिए इसको हाई पढ़ रहे हैं क्योंकि जी एच साइलेंट है। तो बचा क्या, एच आई बचा, तो आप उन दोनों को ही पढ़ रहे हैं। जैसे वो वाला था हमारा एच आई, ऐसे ये हो गया, ठीक है बच्चों। अब देखिए हॉट, हॉट में देखिए एच को हा पढ़ रहे हैं, ओ को ओ पढ़ रहे हैं। अगर ओ दो लेटर्स के बीच में होता है तो ओ को ओ पढ़ा जाता है, टी को टा पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर देखिए, देखिए हियर, हियर में देखिए एच ई आर ई को भी हियर पढ़ रहे हैं और एच ई ए आर को भी हियर पढ़ रहे हैं, दोनों को ही हियर पढ़ा जा रहा है। अब क्यों पढ़ा जा रहा है देखिए, एच को हम हाँ पढ़ रहे हैं, अगर ई आर ई साथ में होता है तो उसको ई आर पढ़ा जाता है। क्या पढ़ा जाता है? ई आर। अब जो एच था उस पर ई की मात्रा लग गई, बचा क्या? आर बचा, तो हमारा हो गया ही अर, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर एच ई ए आर को हियर क्यों पढ़ रहे हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। देखिए एच को तो हा पढ़ते हैं, पर ई ए को क्या पढ़ते हैं हम? ई ए को ई की मात्रा पढ़ते हैं। और मैंने एक चीज़ आपको समझाई थी कि एक चीज़ मैंने आपको बताई थी कि ए आर कहीं भी साथ में होता है तो ए आर, ए आर को आर पढ़ते हैं। तो हमारा ई ए को तो ई की मात्रा पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये ए आर साथ में है तो इसे आर पढ़ रहे हैं, यानी कि ही, हा पे ई की मात्रा ही और ये आर, यानी कि ही आर, ठीक है बच्चों। चलिए अब आगे देख लेते हैं।
देखिए एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट में देखिए ई एक्स को एक्स पढ़ते हैं, यानी कि ए को ई को ए पढ़ रहे हैं और एक्स को कश पढ़ रहे हैं, ठीक है। पी को पा पढ़ रहे हैं, ई को ए की मात्रा और सी को आधा क पढ़ रहे हैं, टी को टा, यानी कि एक्सपर्ट हो गया। उसके बाद देखिए एक्सप्लेन, एक्सप्लेन में देखिए ई को ई, ई को ए पढ़ते हैं, ठीक है। ई एक्स अगर साथ में होता है तो ई को ए पढ़ा जाता है, ठीक है। एक्स को कश पढ़ते हैं और ये एक्स वाला मैं अभी लास्ट में समझाऊंगी कि कश और गस कब पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कश पढ़ रहे हैं, पी को पा पढ़ते हैं, एल को ला पढ़ते हैं, ए आई को ए की मात्रा पढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए एन को ना पढ़ते हैं, तो क्या हो गया एक्स प्लान, ठीक है। अब देखिए फोर में देखिए एफ को फा पढ़ रहे हैं और ओ यू को ओ की मात्रा पढ़ते हैं, आर को रा, तो फोर हो गया, ये तो सिंपल है। उसके बाद देखिए फोर्टी, फोर्टी में भी बहुत सिंपल है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो एफ को फा पढ़ते हैं, ओ को ओ की मात्रा पढ़ रहे हैं, आर को र पढ़ रहे हैं और टी को टा और लास्ट वाले वाई को ई की मात्रा, यानी कि फोर्टी। फोर में भी बहुत सिंपल है, ठीक है। उसका मैंने एक चीज़ आपको समझाई थी कि अगर ओ आर साथ में आता है तो उसको और पढ़ा जाता है, बट हाँ अगर कहीं कहीं ओ आर को अर भी पढ़ा जाता है, ये मैं आपको बाद में समझाऊंगी। अभी यहाँ पर फोर पढ़ते हैं। अब देखिए फार, यहाँ पर देखिए एफ को फा पढ़ रहे हैं, ए आर को अर पढ़ते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया है, तो ये क्या हो गया, आर हो गया। उसके बाद देखिए हैप्पी, तो एच को हा पढ़ रहे हैं, ए को ए पढ़ रहे हैं, डबल पी को पा पढ़ते हैं और लास्ट वाले वाई को ई पढ़ते हैं, तो हैप्पी हो गया। अब आगे देखते हैं।
सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो सर्च कीजिए यूट्यूब पे Aaosikheaj, जैसे कि आप देख रहे हैं Aaosikheaj. जैसे आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे हमारा चैनल सबसे ऊपर आ जाएगा, जिससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी, आप किसी भी वीडियो को आसानी से देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारा चैनल आ चुका है, इस तरीके से आएगा जिसमें रेड कलर का बटन होगा जिसको आपको टच करना है। उसके बाद एक घंटी बनी हुई आएगी जिसको टच करने के बाद आपको सभी वीडियो हमारी मिल जाएगी और आप आसानी से इंग्लिश सीख सकते हैं। कोई भी
आगे का मैं लास्ट में पढ़ाऊंगी, पहले आपको कुछ रूल्स समझा देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब देखिए ए ई को ई भी पढ़ते हैं और ए आर भी पढ़ते हैं। अब ए आर कब पढ़ेंगे, जब ए ई के साथ आर होता है तो उसको ए आर पढ़ते हैं। जैसे कि ई एन में आप देख रहे हैं तो हम क्या पढ़ रहे हैं, ए और ई को ई पढ़ रहे हैं और ओ एन को अन पढ़ते हैं। मैंने आपको बताया था कि ओ एन कहीं भी साथ में होगा तो आपको ओ एन को अन पढ़ना है, पर अगर वो खाली ओ एन है और उसके आगे पीछे कुछ भी नहीं है, अकेला है, तो आपको उसको ऑन पढ़ना होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखिए इसमें देखिए ई ए ई को ई पढ़ रहे हैं, जी को जा पढ़ रहे हैं, आई को ई की मात्रा और एस को शाह पढ़ रहे हैं। जी को जा कब पढ़ते हैं, आई ई वाई होता है तो जी को जा पढ़ते हैं, ठीक, जिसका मतलब होता है छत्र छाया, और ई एन का मतलब युग होता है, ठीक है बच्चों।
आपने देखा तो आपको अच्छे से समझ में आ गया। चलिए अब कुछ और रूल्स याद कर लेते हैं ताकि आपको जो भी प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाए। चलिए अब आगे देखते हैं। देखिए ए ई को मैंने आपको ये भी बताया था कि ए ई के बाद अगर आर आता है तो उसको एयर पढ़ते हैं, तो उसका भी कुछ अच्छे से समझ लेते हैं ताकि आपको आगे प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर देखिए एरियल, एरियल में देखिए ए ई आर, ए ई आर तीनों साथ में है तो उसको क्या पढ़े, ए अ र, यानी कि एयर पढ़ रहे हैं। बट आई है तो आई ए को क्या पढ़ते हैं हम, ई की मात्रा पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ई की मात्रा हो गई, यानी कि ए अ री। उसके बाद अल क्यों पढ़ रहे हैं, आप देखिए ए एल को अल पढ़ते हैं, कहीं भी ए एल साथ में होगा तो आपको उसको अल पढ़ना होगा, तो हमारा अल भी हो गया। तो एरियल क्या हो गया, एरियल, जिसका मतलब हवाई होता है। अब दूसरा वाला देखिए, पर देखिए एयरप्लेन, इसमें देखिए कुछ रूल्स है, ये तो हम सिंपल है पढ़ लेते हैं, बट जो रूल्स है ना वो आपको समझने को मिल रहे हैं यहाँ पर। देखिए ए ई को ए पढ़ते हैं और ई आर को आर पढ़ते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कहीं भी ई आर, अगर ए आर या फिर ई आर साथ में होता है तो हम उसको आर पढ़ते हैं। तो आपको एक तरीके से ई ए ई को ए भी पढ़ना है और ई आर को आर भी पढ़ना है। उसके बाद देखिए पी को क्या पढ़ रहे हैं, पा पढ़ रहे हैं, पर यहाँ पर देखिए ओ को कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, क्योंकि ओ पी अगर साथ में होता है ना तो ओ को कहीं कहीं आ भी पढ़ा जाता है। अब ओ को कहाँ पर आ पढ़ते हैं ये मैं आपको लास्ट में समझा दूंगी, ठीक है बच्चों। पी को पा पढ़े हैं, एल को ला पढ़े, ए को ए की मात्रा, क्योंकि एक वर्ड छोड़ के क्या है, ई है, तो कहीं भी ए के बाद एक वर्ड छोड़ के ई होता है तो ए को ए पढ़ते हैं। तो क्या हो गया, एयरप्लेन हो गया, लास्ट वाले को नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है बच्चों। कुछ रूल्स ऐसे हैं जो आपके रह गए हैं, अभी आपको लास्ट में सीखने हैं। तो अगर आप बच्चे हैं तो बच्चों, और अगर आप बड़े हैं तो जो भी हैं, मैं सबको ही बोल रही हूँ, तो याद रखिएगा इसको आपको अच्छे से सीखना है। चलिए अब आगे देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए ई डब्ल्यू को यू भी पढ़ा जाता है और यू भी पढ़ा जाता है। तो फ्लू में आप देख रहे हैं एफ को आधा फा पढ़ा जा रहा है, एल को ला पढ़ा जा रहा है, ई डब्ल्यू को ऊ पढ़ा जा रहा है। ब्लू में भी आप देख रहे हैं इसी तरीके से पढ़ा जा रहा है। तो इसको मैं ज़्यादा नहीं लंबा खींचूंगी क्योंकि ये आपको पहले से पता होगा, नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए किस किस को नहीं पता है, ठीक है बच्चों। चलिए अब आगे देख लेते हैं। देखिए ये जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी मैं जब आपको पढ़ा रही थी तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि यू को आ कब पढ़ते हैं, तो यहाँ पर ओ और आ कब पढ़ते हैं ये समझा देते हैं। देखिए यू को आ कब पढ़ते हैं, जब वो बीच में होता है, जैसे कि आप देख रहे हैं रस के, रस में आप देख रहे हैं बीच में है आर और एस के, और कट में आप देख रहे हैं सी और टी के बीच में यू है, तो उसको क्या पढ़ा जा रहा है, यू को आ पढ़ा जा रहा है, ठीक है। तो कहीं भी बीच में होगा तो आपको यू को क्या पढ़ना है, आ पढ़ना है, सिंपल। आपको समझ में आ गया। तो अब आगे देख लेते हैं। देखिए यू को ऊ कब पढ़ते हैं वो मैं आपको कल की वीडियो में बताऊंगी, क्योंकि अभी अगर हम सारा जान लेंगे तो हमें समझ में नहीं आएगा।
ठीक है, यहाँ पर हम जान लेते हैं ओ को आ कब पढ़ते हैं। देखिए जैसे कि स्पेक्टर हो गया, लेसन हो गया, इनके लास्ट में आप देखिए ओ आर है, ओ एन है, जैसे कि आगे भी मैं बताती आई हूँ। तो कहीं भी अगर ये जैसे कि वर्ड मीनिंग में किसी के साथ होगा, अगर ओ आर साथ में है, जैसे कि बहुत सारे लेटर्स के साथ में है ओ आर या फिर ओ एन, जहाँ भी लास्ट में कहीं भी ओ किसी के साथ भी है लास्ट में, तो आपको ओ को आ पढ़ना है। अगर वो अकेला है, मान लीजिए ओ आर खाली खाली ओ आर है, उसके आगे पीछे कुछ भी नहीं है, तो उसको ओ पढ़ना है। मान लीजिए ओ एन अकेला है, उसके आगे पीछे कुछ भी नहीं लिखा, तो आपको उसको ओ पढ़ना है, जैसे कि ऑन हो गया, और हो गया। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अब आगे देख लेते हैं। अच्छे से मैं समझा देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूज ना हो। ओ को आ कब पढ़ते हैं? जब एक से ज़्यादा शब्दों के अंत में, ठीक है, शब्द खंड होते हैं ना, जैसे बड़े बड़े वर्ड मीनिंग होते हैं, उनके लास्ट में अगर ओ आर होगा, ओ एन होगा, और मैंने तो देखा है ओ एम भी होता है, तब भी ओ को आ पढ़ा जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि ओ को आ कब पढ़ते हैं, क्योंकि ये चीज़ें ना हम भूल जाते हैं, हमें याद नहीं रहता। जब हम बुक की रीडिंग करते हैं ना, तब सोचते हैं इसको आ क्यों पढ़ा। तो ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मेरी जिम्मेदारी है आपको सिखाना। तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है और शेयर कीजिए ताकि सबको ये चीज़ें पता चल सके, क्योंकि ये सब चीज़ें हर जगह नहीं सीखने को मिलती। भी ऐसी चीज़ें जो आपको समझ में ना आ रही हो, जैसे कि इंग्लिश पढ़ने में जो भी है, आप मुझे दिल खोल के बोल दीजिए मैम हमें ये नहीं आता, ये आप हमें सिखाइए, मैं आपको ज़रूर सिखाऊंगी। और अगर रह गया हो, कभी मैंने नहीं बताया हो, कोई आपने लिखा हो, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ, पर मेरी उम्मीद और मेरी कोशिश यही रहती है कि आपको सिखाना। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए इतना काफ़ी है। बाय बाय फ्रेंड्स, और मिलते रहेंगे और आपको ऐसे ही सिखाते रहेंगे।